हार्दिक पांडिया रोहित शर्मा पर शौकाने वाली ख़बर सामने आई ड्रेसिंग रूम की सच्चाई बताई जी हाँ, हार्दिक पांडिया रोहित शर्मा के बीच में चीजें इस आईप्यल में बहतर नहीं रही है शुरुआस से ही दोनों के अन्बन की खबरे आती रही हैं कभी ये बात कि हार्दिक पांडिया रोहित शर्मा से जिस तरीके से बात कर रहे हैं और आधी आईपल के बाद तो ये खुलेयाम हो गया कि रोहित शर्मा बिलकुल कप्तानी के फैसले से और हर्दिक पांडिया से खुश नहीं हैं। ये चीजें सोचल मेडिया पर आपने देखी। लेकिन अब जो चीजें निकल कर सामने आ रही हैं दैनिक जागरन के रिपोर्ट की मानें तो जो केके आर के साथ मुकाबला हुआ मुंबई इंडियन्स का उस मुकाबले ने इस कड़वाहट को और सरयाम कर दिया। उस मुकाबले में एक वाक्या ऐसा हुआ कि मैट्स से पहले रोहित शर्मा, तिलक वर्मा और सूर्क मार्यादो नेट्स में बल्लेबाजी कर रहे थे। हार्दिक पांडिया उनके पास आते हैं लेकिन ये दोनों खिलाडी रोहित शर्मा तुरंत वहाँ से वापस चले जाते हैं। अब ये इशारा क्या करता है? ये तो वही वाली बात हुगए कि वह ड्रेसिंग रूम में चीज़ें बहतर नहीं हैं। उसकी ये सबसे साफ तस्वीर ये खबर बताती है। और हमने आपको लगतार तस्वीर दिखाई थी जब जब मुमेंट डेंस ट्रेवल करके जा रही है तो हार्दिक के साथ ज़्याड़ी करीब नजर नहीं आते थे। इशान किशन जरूर उनके साथ पे साथ कंदे से कंदा मिला कर चलते नजर आएं लेकिन बाकी के खिलाड़ी थोड़ा दूर ही नजर आएं। यह सारी चीज है जिसके बाद हुआ थे कि मुम्बई के सीनियर खिलाड़ी ने हार्दीक पंड्या के शिकायत करी हैं, ME यह IPR खत्म होते होते सब के सामने आगे और वह विजुल तो आपको यादी होगा जिसमें जिस तरीके साब शेक नायर से रोहित शर्मा बात कर रहे थे कि भाई दिखें मेरा तो हो गया, मेरा तो ये लास्ट सीजन है मैंने उसे मंदर के तरह बनाया, वो चीजें बदल रही हैं जिसके बाद के क्यार ने उस वीडियो को हटा कर ये साबित कर दिया कि चीजें बहतर नहीं है अब ये सारी चीजें चली आईपिल तक सीमित रहें तो बहतर है लेकिन अगर कप्तान और वाइस कैप्टन के बीच में इस तरीके के अनवन की खबरे आती है तो मामला वर्ल्ल कप को लेकर हो जाता है कि क्या कहीं इसका इंपक्ट जो है वो वर्ल्ल कप में ना पड़े भारतिय टीम को इन परिशानी का सामना वर्ल्ल कप में ना करना पड़े ये बात सबसे बड़ी हो जाती है क्योंकि अगर आपके टीम का महौल अच्छा नहीं रहेगा उसका असर आपके वर्ल्ल कप पर पड़ेगा अब ये रोजच शर्मा की हमने जो बाते आपको बताई हादिक पांडिया को लेकर जो बाते बताई अब आपके इसाब से इस पूरे लड़ाई में सही कौन है और गलत कौन है कॉमेंट करके अपनी राय जरूर दें